भाईयो बहनो नमस्कार आल इंडिया आंगनबाडी न्यूस चैनल में आपका स्वागत है चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे है रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बिल यानि घंटी बनके आएगी उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी जिन में सबसे उपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है आंगनबाडी सेविका सहे का मिनी बहनों आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है उत्तरपदेश की राजमंत्री जी कह रही है कि आंगनबाडी कारकरतियों को सिच्चिका का दर्जा मिलेगा यानि पदनाम मिलेगा तो आएए देखते हैं आंगनबाडी कारकरतियों को आखिर कैसे ये सिच्चिका का पदनाम देने वाली है धरातल पर आप देख रहे हैं किस तरीके से कारकरता बहनों से काम करा जा रहे हैं जिनमें से एक तस्वीर आपको दिखाना चाहेंगे आंगनबारी कारकरता यहां पर जाडू लेकर के साफसफाई वाले काम कर रही है अब ये कोई अपनी मरजी से या फिर सौक से नहीं कर रही है सरकार जो है इस तरह के काम को करवाने के लिए उपर से प्रेसर ड जालती है अधिकारी दबाओ बनाते हैं कि साफसफाई को लेकर के अभियान चलाये जा रहे हैं इनमें ऐसा करो वैसा करो फोटो डालो आज ये कारकरम कल वो कारकम अब बताए ऐसे तमाम विभागों के कामों में अगर उनको उल्जा करके सरकार रखेगी तो सिच्छिका का केवल पदनाम दे देने से क्या करकरता बहने सिच्छ का बन जाएंगी अब सोचिए अब इस तरह से केवल पदनाम सरकार दे देगी जैसे सरकार नाम बदलने में माहिर है वैसे ही आंगनबारी केंद्रों का भी नाम बदलने में एक बार सरकार फिर से माहिर दिखी अब इस सवाल को आपके सामने रखते हैं कमेंट में आप अपना जवाब जरूर देना और आज के इस वीडियो को पूरा जरूर देखना बहुत सारी जानकारी इसमें लगी है वाल वेकास पूसाहार कारिसाला का सुभारम्amm किया और इस अवसर पर उन warfare वाला भी बच्चों का किया और उत्करष्ट यानि अच्छा काम करने वाली आंगणबारी बेहनों को पुरूस्क्रत भी किया आंगनबाडी कारकरती अब सिचका के पदनाम से जानी जाएंगी और आंगनबाडी केंद्र प्री नरसरी स्कूल कहलाएंगे तो आप देख रहे किस तरीके से जैसे योगी सरकार नाम बदलने में माहिर है वैसे एक बार बाल विकास भाग में भी नाम बदल करके सारी जो है सुधाय लागो हो गई एक तो कारकरता को कारकरता ना कहकर के अब उनको सिचका बोला जाए और साथी साथ आंगनबाडी केंद्रों को आंगनबाडी केंद्र ना कहकर के प्री स्कूल बोले जाए अब समझ रहें चीजों को और साथी साथ आंगनबाडी पैनों से जो काम कराय जा रहे हैं वो गैर भ पर दिये जाते हैं या फिर तरह तरह के अन्ने सैकड़ों काम बैनों पर लाद दिये जाते हैं जिसके चलते सिच्छका के तौर पर जो होनी चाहिए जरूर वो होनी चाहिए जिम्मेदारियां होनी चाहिए बच्चों के प्रती वो करने में बैचारी पीछे रह जाती है अब पी तक आंगनबाडी केंद्रों की पंजीरी बाटने वाले केंद्र के रूप में उन्हें पहचान थी तो अभी भी वही है अब उसको भी खतब एक तरह से हो गया तो अब उसमें भी कमी हो गई है बाकी बढ़ा अच्छा कुछ नहीं हुआ पहले कम से कम खाने पीने का बंद लेकिन उसकी और ध्यान नहीं दिया जा रहा है ना ही जो है हर केंद्रों पर बुनियादी सुवधाय पहुचाई जा रही है तो इन तरब भी गवर्मेंट का ध्यान होना चाहिए और बच्चों के खान पान और उनको वहाँ पर उनका खुद का भवन हो इसके बारे में भी जो है सवरकार सोचे क्योंकि आब ये किराये पर जो चल नहीं उनमें तमाम मुसिबते आती हैं सिच्चिका को भी आती है और तो और बच्चों को भी आती है जो मकान मालिक है उनको भी आती है क्योंकि उनको भी समय से उनके मकान का किराया जब मिलता नहीं है गवर्मेंट स तो फिर वो भी परिसान होते हैं अब देखो यहां पर इनका कहना है कि अब इनको नरसरी के रूप में विक्सित किया जा रहा है सुबह 8 बजे से 12 बजे तक इन आंगनबारी केंद्रों पर नोनीहालों को सिच्छा दी जाएगी यहां इन बच्चों को सिच्छा देने वाली कारकरती सिच्छा कहलाएंगी बताव आंगनबारी कारकरता सिच्छा देंगी और वो आंगनबारी ना कहकर के सिच्छा कहलाएंगी लेकिन सरकार इनके लिए ना तो कोई नियमावली बनाई है ना तो इनको जो है सिचकों की तरह वेतन मिल लहा है ना ही जो इनको राजकर्मचारी का दरजा मिला है जब इनको पैसे देने की बात आया तो ये मानसे भी हो जाती है और वैसे जो है यहाँ पर सिचकाएं हो जाएंगी तो ये अजीब तरह की सिचकाएं हैं जो सरकार अपने यहां पर नाम बदल करके अपना काम करवा रही है फिलहाल के लिए इनका कहना है कि आगे चल कर इनी बच्चों को परसदी स्कूलों में दाखिला भी दिया जाएगा राजमंत्री परतिबा सुकला ने कहा कि जिन कांद्रों में अपने भवन नहीं है उनके लिए विभाग बजट का प्रावधान बना रहा है साथी मनरेगा से भी मदद ली जाएगी और कोसिस रहेगी कि परसदी स्कूल में ही पास एक कमरा का नर्मान अंगरबारी केंद्र में वहाँ पर हो लेकिन वह बाद में बन करके निकल के आते भी है या नहीं तो उनको भी तो आप देखो कौन से केंद्र है जिनके लिए पैसा तो निकल चुका पैसे जारी हो चुक है पिछले कई वित्ती वर्सों में लेकिन वो केंद्र मिले नहीं हैंड़ोवर नहीं हुए तो इस बारे म अधा जो है बंद करके उनको जो है आपर उनका वेतनमान उनको दिया जाए मान से भी अब वो नहीं रहें क्योंकि कार उनसे राजकर्मियों वाले कराया जारे तो राजकर्मी का दर्जा मिले इस तरह से कई जरूरते हैं जो सरकार को करनी है लेकिन सरकार केवल ऐसे कार मनवा रही है इसमें साफ सफाई और इस तरह से कामों को बढ़ावा दिया जा रहा है इस तरह से ये सब चीजे करवाई जाते हैं गैत्री बहन आजमगर से जिनके द्वारा के फोटो बेजी गई और आपको बताना चाहेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं अर्चना सर्मा महनें गोरकपुर से आती हैं और यहां पर गोरकपुर में उन्होंने कहा कि बियलो का पंद्रा सो रुपिया आया है कितना रुपिया पंद्रा सो रुपिया बियलो का गोरकपुर जिले में पंद्रा तारीक को आया है ऐसा इन महन का कहना है अर्चना महन का इनके अलावा अ पुछ ये केंदर दिखाई दे रहे हैं अब ऐसे करके अगर ये चीजे रहेंगी तो आप बताओ कैसे बच्चे पढ़ेंगे कितना सापसफाई हो पाएगा तो केंदरों के बाहर चाहार दिवारी भी तो जरूरी होती है ताकि जानवर मवेसी वहाँ पर ना पहुँचे और आगनबाडी केंदरों पर आने वाली नन्यमुन्य बच्चे उनको उनसे कोई खत्रा भी ना हो तो लेकिन यहाँ पर साथ बंदोबस्त नहीं है जिसके चलते हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं ताया कल्प 246 केंदरों का करवाद है बाकी केंदर जो है बत्तर हालत में पड़े रहें अब देखेगा आगे चलते हैं और आपकी क्या राय है कमेंट में बताइए 36 गड़ के रायपूर से के खबर निकल के आ रही है 36 गड़ के आंगनबाडी केंदर में मिल रही सुवधाओं को करनाटक के टीम ने सराहा है कहा है कि नवाचारों को प्रदेश में लागू करने कराएंगे तो आए देखते हैं कि करनाटक के रायपूरा वगरा से क्या खबर है तो यहाँ पर एक यह तस्वीर पहले आप देख लेजिए आदर सांगनबाडी केंदर मोहलाई करम एक का यहाँ पर दिखाए दे रहा है तो जो है मोहलाई में संचालित आदर सांगनबाडी केंदर का अवलोकन यहाँ पर किया गया है 16 सितंबर की कल की ही यह आर्टिकल है जागरण में प्रकासित हुई है आईए देखते हैं फोकस करते हैं चतीस गड़ के आंगनबारी केंद्र में संचालित प्रारंभिक बाल्यवस्था देखभाल और यहाँ पर आपकी ECC सहीद विभिन गतविदियों का अवलोकन करने गुरुआर को करनाटक राज की टीम पहुंची टीम ने टाटा ट्रस्ट, यूनी सेट एवं महिला बालविकास भाग इनके समनवे से दुर्ग जिले के ग्राम, मोहलई के आदर सांगनबारी केंद्र और ग्राम कोटनी आंगनबारी सहीद जो है आपर गौठान का अवलोकन किया टीम ने इसी सी गत्विदियों के साथ साथ 36 गड में लागू, नवाचार, मौक्यमंत्री, सुपोर्षर, अभियान और सुपोर्षर वाटिका और गौठानों, एमम समदाइक, जो है सहयोगों को सराहा है करनाटक राज में इन्हें लागू करने के लिए आवस्य कारवाई करने की बात कही जा रही तो फिलाल के लिए ये कुछ मैटर है जो करनाटक से निकल के आ रहे हैं अब गवठान को सकता है अपने यहां भासा में कुछ और बोला जा रहा हूँ उनके आगवठान बोलते हैं फिलाल इसके बारे में नहीं पता इसके किसके बारे में बात कर रहे हैं और आगे बात करें तो टीम में करनाटक राज के दो पर्योजना अधिकारी टाटा ट्रस्ट और यूनिसेप इनके यहाँ पर सेंटर फॉर लर्निंग रिसोर्स के प्रतनिधी वहाँ पर सामिल रहे हैं और टीम का प्रतनिध तो करनाटक राज आंगन बाड़ी महिला बाल वि प्रिस्तार से जाना भी है तो ये कुछ चीजें करनाटक से आ रही है आधर सागन बाड़ी केंदर का अवलोकन भी किया गया है तो इस तरह से वहाँ पर कुछ चीजें सामने देखने को मिली है पॉस्टी काहर वहार वगरा के बारे में और इसके अलावा अगर हम बात करें खबर की तो सलमा भी बहन है मद्ध प्रदिस के साजापुर जिले से आती है और काराले नगर परिसत मक्सी जो पलता है जिला साजापुर में वहां से 14 सितंबर को एक ये मुनादी सूचना जारी की गई है ध्यान से सुनिएगा आम नागरिकों को सूचित किया जाता है कि प जाधा फैलता है अतारोग के संत्रमट से जिले के पसूँ को बचाने के लिए स्रीमान कलेक्टर और जिला मज़िस्टेट जिला साजापुर द्वारा संपूर्ड जिले में पसूं के परवाहन पसू मेला और पसूं के हाटा बजार वगरा में इसको प्रवेश्बंदित किया गया है साजापूर जिले में सीमा छेत्र में पसूं का परवेश्बंदित है और आधेश, दंड जो संगीता वगरा 244- tweet भारा वारा है तो उनको जो है मेलो मेलो में नहीं जाना है जो भी पसुओं के मेले बगरा कायोजित कराया जाते हैं। और यहां पर अगोता लिखा गया है गुलावटी लिखा गया और खुरजा लिखा गया है। पर सभी विवस्थाओं को देखा जा रहा है तो फिलाल के लिखा गया है अब यहां पर बदलाओ वो करे तब तो अच्छी बात है अब अगर एक दो तीन चार दस जो भी कम मात्रा में अगर लिए जाते किसी के चलते तो वो उन पर जो है सुविधाय जादा देखने को मिलती अब 72 आंगनबाडी केंद्र को इन्होंने गोद तो ले लिया अब 72 आंगनबाडी केंद्रों में सुविधाय क्या दे पाते हैं ये भी तो जरूरी होगा अब फिलाल के लिए इनका कहना है कि कुपोशर को खतम करने के लिए अब जन प्रतिनीलियों से पहल सुरू कर दी ग लिखेंगे और सभी विवाग के द्वारा कमियों को वहाँ पर दूर भी किया जाएगा तो अच्छी बाते देखते हैं कब तक जो है ये 72 केंद्रों का ये जला पंचायजी जो है वहाँ पर जो काया कल्प कर देते हैं या फिर ऐसे ही जो है कांग जो पर बस आंगनबाडी के अंतरगत ये कारकम मनाया गया है उसकी फोटो है और ये एक बहन है जिनका नाम है यहाँ पर विनिता सिंग जो की आती है लकीम पुर्खेरी से उनके वहाँ पर भी जो है आंगनबाडी के इंद का सिलान्यास किया गया है वीडियो सर्ग के द्वारा और यहां पर वो तस चाहेंगे कि जैसे कि कोई स्पेसल ख़बर हुई जो बड़े लेवल पर होगी आच्छी होगी आपसे राय लेना चाहेंगे उसका एक मिनट का डेड़ मिनट का मुस्किल से एक दो मिनट का ही वीडियो छोटा सा वो कहां पर आ जाएगा सुधान्सू पर टिल पर आ जो भी बड़े वीडियो देखा जो नहीं अगर देख पाते हैं तो छोटे वीडियो उनके सामने आ जाएंगे तो उससे भी देख करके अंदाजा लगा लेंगे कि हाँ कोई बड़ी खबर भी सामने आई है तो उसके आधार पर भी वो चीजों को समझ सकते हैं फिलाल के वीडियो में कई खबरे हों बड़ा वीडियो हो तो ऐसे आधार पर आप अलंडिया